आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल के अंदर। दोस्तों, एक कंपनी के सामने एक समोसे वाला अपनी ठेली लगाया करता था। तो उसके समोसे बहुत बिकते थे, बहुत भीड़ रहती थी और लोग बहुत आते आते थे। कंपनी का हर वर्कर समोसे खाता था। सो कंपनी का मैनेजर देखता रहता था। एक दिन कंपनी का मैनेजर आता, कहता भाई गोपाल हमें भी समोसे खिलाओ यार, तुम्हारी दुकान में बड़ी भीड़ आती है, बड़े लोग आते हैं। अभी समोसे खाते खाते कंपनी का जो मैनेजर होता है वो समोसे वाले से बोलता है कि अरे यार गोपाल, तुमको ऐसा नहीं लगता कि तुम अपना एनर्जी और अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो इसमें? क्यों ना तुम मेरे साथ कंपनी में चलो तो मैं कोई अच्छी पोस्ट पे काम लगवा दूँ, नौकरी लगवा दूँ जिसमें तुम्हें अच्छा पैसा मिले। तो समोसे वाला कुछ बोलता नहीं है और कंपनी का मैनेजर समोसे खाता है और उससे पैसे देकर चला जाता है। फिर काफ़ी टाइम ऐसे ही बीतता है। एक दिन फिर आता है कंपनी का मैनेजर और वही बात फिर बोलता है कि यार गोपाल, मैंने उस दिन भी तुमसे बात की थी और आज भी कहता हूँ कि चलो तो मैं मैं कंपनी में लगवा देता हूँ, किसी अच्छी पोस्ट पे तुम भी अच्छा खासा पैसा कमाओगे। अभी देखता है कि एक कम, जो कंपनी का मैनेजर होता है वो देखता है कि उसका लड़का भी वहाँ पर काम कर रहा होता है। कहता है तुम अपने साथ साथ अपने लड़के की भी ज़िंदगी बेकार कर रहे हो। तो उस दिन जो समोसे वाला होता है उसकी मैनेजर की बात सुनकर हंसता है और कहता है साहब आप ये बात कैसे बोल सकते हैं? साहब मैं बताता हूँ आज आपको, उस दिन भी मैं चुप था पर आज मजबूरी छोटा मुँह बड़ी बात आज बोलना पड़ रहा है। मैनेजर साहब, जब आज से दस साल पहले आपने ये कंपनी में ज्वाइनिंग ली थी तब उसी टाइम मैंने भी कंपनी के आगे ठेला लगाया था। आप आप भी एक हज़ार कमाते थे और मैं भी एक हज़ार कमाता था। आज दस सालों में इतना बदला है कि आज आप इस कंपनी के मैनेजर हो गए और मैं एक दुकान से तीन दुकान का मालिक हो गया हूँ। और सबसे बड़ी बात कि आज आप महीने के पचास हज़ार कमाते हैं और साहब आज मैं महीने का एक लाख कमाता हूँ एक दुकान से, और तीन दुकान से तीन लाख कमाता हूँ। सो और साथ सबसे बड़ी बात बताता हूँ मैं कि जब भी आप इस मैनेजर पद से हटेंगे तो जो आपके आने वाली जनरेशन होगी, आपका आने वाला लड़का होगा, वो वहीं से स्टार्ट करेगा जीरो से। मगर जब मैं मैं इस काम को छोड़ूंगा तो मेरा बच्चा जो स्टार्ट करेगा वो एक लाख से स्टार्ट करेगा। सो, दोस्तों, मैं इस स्टोरी के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि जो भी करें यार आप, काम छोटा या बड़ा नहीं होता, काम अपना करें यार, मैनेजर वाली सोच मत रखें। आप एक रुपया अपने काम में कमाते हैं भाई, वो आपका होगा, मगर आप किसी कंपनी में कर रहे हैं तो कंपनी का होगा। कंपनी आपको उसमें से कुछ सिर्फ परसेंट देगी, मगर जो आप अपने खुद का काम करेंगे वो सिर्फ आपका ही होगा। एकदम सही बात बोली उस समोसे वाले ने कि जब एक मालिक का लड़का, एक नौकरी करने वाले लड़के, जब उसका बाप रिटायर होगा तो उसका बाप अगर पचास हज़ार रुपये छोड़ेगा तो लड़का उसे जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा लड़के को। मगर एक बिजनेसमैन का बेटा जब उसका बाप रिटायर होगा तो एक लाख पर रिटायर होगा और उसका लड़का एक लाख एक से स्टार्टअप करेगा। So again thank you so much.